नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे। मैं हूं प्रीति। एक नजर हेडलाइंस पर। संसद की कार्यवाही अनिश्चित काल के लिए स्थगित। लोकसभा में तेरह और राज्यसभा में नौ विधेयक पारित। सभापति मोहम्मद हामिद अंसारी ने सदन में अनुशासन पर दिया जोर। कीर्ति आजाद का निलंबन पर प्रधानमंत्री से दखल की अपील, कहा मार्गदर्शक मंडल के पास जाएंगे। कांग्रेस का बीजेपी पर भ्रष्टाचारियों को बचाने का आरोप। रेलवे के तत्काल टिकट के शुल्कों में इजाफा, नई दरें कल से लागू। आईसीआईसीआई बैंक बेचेगा रेल टिकट। पाकिस्तान में भारत के नए उच्चायुक्त होंगे गौतम बम्बावाले, राघवन की लेंगे जगह। पाकिस्तान का मध्य जनवरी में विदेश सचिव वार्ता का प्रस्ताव। मॉस्को में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भव्य स्वागत, पुतिन से निजी मुलाकात में साझा हितों पर हुई चर्चा। भारत रूस सोलहवीं सालाना शिखर वार्ता आज। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रूस के दौरे पर हैं, जहां आज वो रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के साथ भारत रूस सोलहवीं सालाना शिखर बैठक में हिस्सा लेंगे। दोनों देशों के बीच रक्षा, ऊर्जा और आर्थिक क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने पर चर्चा होगी। इसके अलावा प्रधानमंत्री नए रक्षा उपकरणों की खरीद और मेक इन इंडिया में रूस की भागीदारी सुनिश्चित करने पर भी बात करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिन के दौरे पर कल ही मॉस्को पहुंचे हैं।
रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने क्रेमलिन में बीती रात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मेजबानी की, जहां दोनों नेताओं ने भारत रूस के परस्पर हितों के मुद्दों पर चर्चा की। पुतिन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सम्मान में रात्रि भोज का आयोजन भी किया। मुलाकात के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर बातचीत को सफल बताया। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मॉस्को पहुंचने पर भव्य स्वागत किया गया। प्रधानमंत्री मोदी और रूसी राष्ट्रपति पुतिन आज मॉस्को में सोलहवीं भारत रूस सालाना शिखर वार्ता करेंगे। दोनों पक्षों के बीच रक्षा, परमाणु ऊर्जा, हाइड्रोकार्बन और व्यापार सहित कई अहम क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने को लेकर कई समझौते होने की उम्मीद है। शिखर वार्ता में कई अहम मुद्दों के अलावा संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में बदलाव पर भी चर्चा होगी।
This is very much a subject which we discuss with each other, and we discuss with each other as two countries who have great confidence and trust in each other. So we don't at all doubt the Russian commitment to see India as a, as a Member.
दोनों नेताओं के बीच नेताजी सुभाष चंद्र बोस से जुड़ी सामग्रियों के खुलासा करने के मुद्दे पर भी बात होगी। भारत में कुडनकुलम एक और दो समेत बारह और परमाणु संयंत्र लगाने के बारे में बातचीत भी की जाएगी। इसके अलावा आतंकवाद के खिलाफ संयुक्त कार्रवाई की रणनीति पर चर्चा होने की भी उम्मीद है। प्रधानमंत्री आज दोनों देशों के सीईओ फोरम में आपसी व्यापार बढ़ाने पर बात करेंगे। वो भारतीय और रूसी लोगों की एक संयुक्त सभा को भी संबोधित करेंगे। अखिलेश सुमन, Rajya Sabha TV.
और अब बात संसद की। राज्यसभा की कार्यवाही कल अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी गई। 26 नवंबर से सदन का दो सौ सैंतीसवां सत्र शुरू हुआ था। इस दौरान 55 घंटे अवरोध में बर्बाद हुए। सत्र में कुल 112 घंटे काम होना था। सभापति मोहम्मद हामिद अंसारी ने अवरोध पर गहरी चिंता जताई और सदस्यों से अनुशासन में रहने की अपील की।
Three weeks back, on December 1, the Rajya Sabha solemnly committed itself to the principles and ideals of the Constitution. A functioning legislature is an essential concomitant of these principles. Disruptions amount to their negation. The record of this session belies this commitment in good measure. The chair appeals to the honorable members, one, to introspect on this state of affairs, two, to desist from approaches and practices that demean the stature of the Rajya Sabha, and three, urges them to make the fullest possible use of the instrumentalities of accountability and discussion available to them under the rules of procedure.
इससे पहले शीतकालीन सत्र के आखिरी दिन राज्यसभा में चार विधेयकों को बिना चर्चा के मंजूरी दी गई। हालाँकि वाम दलों ने इस पर आपत्ति जताई और वॉकआउट किया।
शीतकालीन सत्र के आखिरी दिन राज्यसभा ने चार अहम विधेयकों को मंजूरी दी। दोपहर एक बजे सदन की कार्यवाही शुरू होने पर सबसे पहले वाणिज्यिक न्यायालय, उच्च न्यायालय वाणिज्यिक प्रभाग और वाणिज्यिक अपील प्रभाग विधेयक 2015 पारित किया गया। इसके बाद माध्यस्थम और सुलह संशोधन विधेयक 2015 यानी आर्बिट्रेशन एंड कॉन्सुलेशन संशोधन बिल 2015 को मंजूरी मिली। हालाँकि वाम दलों ने चर्चा के बगैर इसे पारित करने पर आपत्ति जताई।
These bills are very serious bills. Yes. I don't think this is a good practice to pass such bills without any discussion, without any consideration. The bill says consideration and passing. Where is the consideration?
इसके बाद सदन ने पेमेंट ऑफ बोनस संशोधन विधेयक और परमाणु ऊर्जा संशोधन विधेयक को मंजूरी दी। बिल पर कुछ सदस्यों ने स्पष्टीकरण भी मांगा।
This bill is proposing that government have a 51% cap on all new nuclear projects which are set up as joint ventures. Does this mean that private companies also will be included at 49% equity?
It is only for the private sector companies and the sorry, public sector companies, not for the private sector.
Public sector? Yes.
चीनी उपकर संशोधन विधेयक, जिसे लोकसभा अध्यक्ष की ओर से वित्त विधेयक की मान्यता मिली, उस पर भी विपक्ष ने आपत्ति उठाई।
As a protest, I don't think we should support, support this. Let it go back, but we will not as a protest. You cannot increase. You cannot increase five times cess.
This money of a cess increasingly, when you levy this tax, cess, and it increases the price, it eventually enables them to pay the farmer. The main dues problem has been that you had farmers' cane dues which were 21,000 crores, which have now significantly come down.
भारतीय वन संशोधन विधेयक 2012 को सरकार ने वापस ले लिया। वहीं राजेंद्र केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय विधेयक सदन में पेश किया गया। विशाल दहिया, Rajya Sabha TV.
संसदीय कार्य मंत्री वेंकैया नायडू ने राज्यसभा में कम काम होने के लिए कांग्रेस समेत दूसरी विपक्षी पार्टियों को जिम्मेदार ठहराया है। इधर कांग्रेस ने सरकार के रवैये को गतिरोध की वजह बताया।
संसदीय कार्य मंत्री वेंकैया नायडू ने राज्यसभा में कम काम होने पर चिंता जताई है। उन्होंने कहा कि लोगों में राज्यसभा की भूमिका को लेकर चर्चा हो रही है। उन्होंने विपक्ष पर सदन की कार्यवाही रोकने का आरोप लगाया।
Rajya Sabha and Lok Sabha are pulling in different directions, which is a matter of serious concern. ये बहुत गंभीर मामला है। लोकसभा चल रहे, राज्यसभा चल नहीं पाए। देशवासी इस विषय में बहुत चिंतित है।
संसदीय कार्य मंत्री ने कांग्रेस पर आरोप लगाते हुए कहा कि कांग्रेस की वजह से कई जरूरी बिल पास नहीं हो सके।
I have no hesitation to say that the principal opposition party in both the houses has to take the blame for all that has gone wrong during this session. It need to do a lot of explanation.
इधर विपक्ष ने उनके आरोपों को गलत करार दिया है।
लेकिन इनको इतना बहुमत होने के बावजूद भी ये पार्लियामेंट चला नहीं सकते। उसकी वजह है कि सरकार जो सरकार का जो गुरूर है, घमंड है, एरोगेंस है और वेंडेटा है, अगर सरकार चलानी है लोकतंत्र में तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार को प्राइम मिनिस्टर से लेकर नीचे उनके मंत्रिमंडल तक के लोगों को वेंडेटा का रास्ता छोड़ना चाहिए, एरोगेंस का रास्ता छोड़ देना चाहिए।
शीतकालीन सत्र के दौरान गतिरोध की वजह से राज्यसभा में महज छियालीस फीसदी ही कामकाज हो सका। रविंद्र सिंह चौहान, Rajya Sabha TV.
शीतकालीन सत्र में लोकसभा ने तेरह विधेयक पारित किए। मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस समेत दूसरे विपक्षी पार्टियों ने अलग अलग मुद्दों पर सदन में विरोध प्रदर्शन किया। सत्र के पहले दो दिन बाबा साहब भीमराव अंबेडकर और संविधान के प्रति प्रतिबद्धता पर चर्चा हुई।
शीतकालीन सत्र के दौरान लोकसभा की कुल 20 बैठक हुई, जिसमें करीब 117 घंटे कामकाज हुआ। विधायी कामकाज की बात करें तो कुल 13 बिल पास हुए। हालाँकि दिवाला और शोधन अक्षमता संहिता बिल को विपक्ष की मांग पर संयुक्त संसदीय समिति को भेजना पड़ा। जो बिल पास हुए, उनमें सरकार के आर्थिक एजेंडे से जुड़े भी कई बिल शामिल हैं।
भारतीय मानक ब्यूरो विधेयक 2015, उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय न्यायाधीश वेतन सेवा शर्त संशोधन विधेयक 2015, वाणिज्यिक न्यायालय, उच्च न्यायालय वाणिज्यिक प्रभाग और वाणिज्यिक अपील प्रभाग विधेयक 2015, माध्यस्थम और सुलह संशोधन विधेयक 2015 और राष्ट्रीय जलमार्ग विधेयक 2015। भारतीय
विधायी कामकाज के अलावा सदन में बाढ़, सूखा, असहनशीलता के मुद्दे पर नियम एक सौ तिरानवे के तहत अल्पकालिक चर्चा भी हुई। असहनशीलता के मुद्दे पर चर्चा के दौरान सत्ता और विपक्ष दोनों तरफ से सख्त बातें हुईं। इसके अलावा महँगाई के मुद्दे पर भी सदन में चर्चा हुई, हालाँकि ये चर्चा अधूरी रही।
सभा में नियम 193 के अधीन अविलंबनीय लोक महत्व के विषय अर्थात देश में असहिष्णुता की घटनाओं से उत्पन्न स्थिति, देश के कई भागों में बाढ़ की स्थिति, देश के विभिन्न भागों में सूखे की स्थिति और मूल्य वृद्धि के बारे में चार अल्पकालिक चर्चाएँ, इनमें से मूल्य वृद्धि पर चर्चा पूरी नहीं हो पाई है।
शीतकालीन सत्र में कांग्रेस पार्टी के आक्रामक तेवर रहे। पार्टी ने पहले असहनशीलता का मुद्दा उठाया, साथ ही बदले की राजनीति और भ्रष्टाचार के मुद्दे पर कांग्रेस ने लगातार विरोध प्रदर्शन किया। कांग्रेस पार्टी को कई मौकों पर तृणमूल कांग्रेस, वाम दलों और दूसरी विपक्षी पार्टियों का समर्थन भी हासिल हुआ। विपक्ष की दृष्टि से बात करें तो कांग्रेस अपनी सीमित ताकत के साथ भी सदन में अपनी मजबूत उपस्थिति दर्ज कराने में कामयाब रही। श्याम सुंदर, Rajya Sabha TV.
और अब कुछ और अहम खबरें। सांसद कीर्ति आजाद ने बीजेपी से अपने निलंबन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से दखल की मांग की है। उन्होंने बिना नोटिस के पार्टी से निलंबन पर सवाल उठाया है। कीर्ति आजाद ने डीडीसीए मामले में कोर्ट जाने की भी बात कही है। वहीं कांग्रेस का कहना है कि बीजेपी भ्रष्टाचार करने वाले लोगों को बचा रही है।
डीडीसीए का मुद्दा उठाने वाले सांसद कीर्ति आजाद ने बीजेपी से निलंबन पर प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि उन्हें सच बोलने की सजा मिली है। उन्होंने इस मामले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से दखल की मांग की है।
मैंने केवल खेलों में भ्रष्टाचार की बात की। मैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी से अनुरोध करूँगा कि वह इसके बीच में आए और इस विषय को तय करें। साथ ही साथ मैं चाहूंगा कि जो मार्गदर्शक मंडल है उनके सामने यह विषय आए। कम से कम शोकॉज नोटिस देकर मुझे बोलने का मौका तो दिया जाता।
कांग्रेस ने कीर्ति आजाद के निलंबन को लेकर बीजेपी पर निशाना साधा है और भ्रष्टाचार करने वालों को बचाने का आरोप लगाया।
मुझे कोई आश्चर्य नहीं हुआ है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी उन सब लोगों के खिलाफ है जो भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज उठाए हैं। भाजपा को कमाऊ पूत की आवश्यकता है, दुधारू गाय की आवश्यकता है जो खाए और खिलाए।
बीजेपी ने इस मामले में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बयान की आलोचना की है।
इनको मॉरल राइट नहीं है इन सब चीजों पर टीका टिप्पणी करने का, और झूठ के पैर नहीं होते और सांच को आंच नहीं होती। तो ये दुष्प्रचार जो कर रहे थे, दुष्प्रचार में इनको कुछ मिलने वाला नहीं है, बल्कि इन सबको मुंह की खानी पड़ेगी।
सांसद कीर्ति आजाद को बुधवार को पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल होने के आरोप में बीजेपी से निलंबित कर दिया गया। कीर्ति आजाद ने रविवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में डीडीसीए में अनियमितताओं का दावा करते हुए वीडियो जारी किया था। इस मामले में डीडीसीए के पूर्व अध्यक्ष और वित्त मंत्री अरुण जेटली विपक्ष के निशाने पर हैं। हालांकि बीजेपी ने अपना रुख पहले ही साफ कर दिया था और पार्टी अरुण जेटली के साथ खड़ी है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
DDCA मामले में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने कल वित्त मंत्री अरुण जेटली के खिलाफ प्रदर्शन किया। वहीं बीजेपी सांसद शत्रुघ्न सिन्हा इस विवाद में कीर्ति आजाद के पक्ष में खुलकर खड़े हो गए हैं। सरकार ने फिर कहा कि इस विवाद से वित्त मंत्री का कोई लेना देना नहीं है।
आम आदमी पार्टी के समर्थकों ने बुधवार को वित्त मंत्री अरुण जेटली के घर पर प्रदर्शन की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने उन्हें रोक दिया।
अरुण जेटली जी एक अच्छे भारतीय की तरह, कानून में रहने वाले भारतीय की तरह कृपया करके आप रिजाइन कर दीजिए। जो इन्वेस्टिगेशन, जो प्रोब हो रहा है, उसको आप एक ऑर्डिनरी सिटीजन की तरह फेस करिए और अगर बेदाग साबित हो जाएंगे तो आप वापस आ जाइएगा।
बीजेपी सांसद शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा कि अरुण जेटली को लालकृष्ण आडवाणी का अनुसरण करना चाहिए।
जिस तरह से कीर्ति आजाद, जिनको मैंने हीरो ऑफ द डे कहा कि उन्होंने भ्रष्टाचार के मुद्दे को बहुत उजागर किया है, ऐसे लोगों की सराहना होनी चाहिए। और जो पारदर्शिता और ईमानदारी का हमने जिक्र किया, चाहे जिन लोगों के ऊपर ऐसा है वो इससे क्लीन निकल कर बाहर आए, सामने आए, उभर कर आए।
संसदीय कार्य मंत्री एम वेंकैया नायडू ने अरुण जेटली का पुरजोर बचाव किया।
लोग इधर उधर से बात लेकर इसको जोड़ रहे। 2013 में क्या हुआ, उस समय प्रधानमंत्री कौन थे, इतना भी याद होना चाहिए। उस समय, उस समय वित्त मंत्री कौन थे? 2013 में हुआ, उसके कारण से अमुक मंत्री इस्तीफा देना चाहिए। ये कोई लोग लोकतंत्र का मजाक बना रहे।
दिल्ली सरकार ने भी डीडीसीए में कथित भ्रष्टाचार की जांच के लिए आयोग बनाने की अधिसूचना जारी कर दी है। इसकी अगुवाई पूर्व सॉलिसिटर जनरल गोपाल सुब्रमण्यम करेंगे। Bureau report, Rajya Sabha TV.
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर देश की समस्याओं की अनदेखी का आरोप लगाया है। उन्होंने अमेठी में कहा कि प्रधानमंत्री के विदेश दौरे से देश को फायदा नहीं होने वाला है। राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री की उद्योगपतियों के साथ मुलाकात पर सवाल उठाया और कहा कि इससे आम आदमी का विकास नहीं हो सकता। राहुल गांधी का कहना है कि देश की जनता महँगाई से परेशान है, लेकिन सरकार इस तरफ ध्यान नहीं दे रही है। राहुल गांधी दो दिन के अमेठी दौरे पर हैं। इस दौरान उन्होंने नवनिर्वाचित ग्राम प्रधानों से मुलाकात की, साथ ही पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ चर्चा की। खबरें लगातार जारी हैं, लौट रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। दिल्ली हाईकोर्ट ने दिल्ली सरकार के सम विषम फॉर्मूले पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। हालाँकि कोर्ट ने सरकार से कहा है कि वो डिसेबल्स के सुझाव पर गौर करे। इस मामले की अगली सुनवाई 6 जनवरी को होगी। दिल्ली में प्रदूषण के बढ़ते स्तर को देखते हुए राज्य सरकार ने सम और विषम नंबर प्लेट के आधार पर गाड़ियों को चलाने का निर्देश दिया है। सरकार की योजना 1 जनवरी से लेकर 15 जनवरी तक है। रविवार को यह फॉर्मूला लागू नहीं होगा। उत्तर प्रदेश के दादरी हिंसा मामले में तीन महीने बाद पुलिस ने चार्जशीट दाखिल कर दी है। इसमें एक नाबालिग समेत पंद्रह लोगों को नामजद किया गया है। इस मामले में मोहम्मद अखलाक की बेटी को मुख्य गवाह बनाया गया है। पुलिस के मुताबिक और चार लोगों के खिलाफ जाँच चल रही है। इसमें से दो लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और दो की तलाश की जा रही है। जल्द ही उनके खिलाफ भी चार्जशीट दायर की जाएगी। 28 सितंबर को दादरी इलाके में मोहम्मद अखलाक को उनके घर में भीड़ ने पीट पीट कर मार दिया था, जबकि उनके बेटे को गंभीर रूप से जख्मी कर दिया था। रेलवे ने एक बार फिर मुसाफिरों पर किराए का बोझ बढ़ा दिया है। रेलवे ने तत्काल टिकट के दामों में बढ़ोतरी की है। नई दरें कल से लागू होंगी। रेलवे की अधिसूचना के मुताबिक तत्काल कोटा के तहत स्लीपर क्लास में टिकट आरक्षित करने वाले यात्रियों से अब एक रुपए के बजाय दो सौ रुपए लिए जाएँगे, जबकि एसी थ्री में अधिकतम साढ़े तीन सौ की जगह चार सौ और न्यूनतम ढाई सौ की जगह तीन सौ रुपए लिए जाएँगे। स्लीपर क्लास में न्यूनतम तत्काल शुल्क नब्बे रुपए था, जिसे बढ़ाकर सौ रुपए कर दिया गया है। एसी टू और एग्जीक्यूटिव श्रेणी के यात्रियों को अब न्यूनतम तीन सौ रुपए के बजाय चार सौ रुपए देने होंगे। वहीं अधिकतम चार सौ रुपए की जगह पांच सौ रुपए खर्च करने होंगे। और आईसीआईसीआई बैंक ने वेबसाइट के जरिए रेल टिकटों की बिक्री करने के लिए बुधवार को आईआरसीटीसी के साथ गठबंधन किया है। वो जल्द ही मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन और प्रीपेड डिजिटल वॉलेट पर रेल टिकटों की बुकिंग की सुविधा शुरू करेगा। उपभोक्ताओं को सबसे पहले आईआरसीटीसी की वेबसाइट पर पंजीकरण कराना होगा और इसके बाद उन्हें बैंक की वेबसाइट पर पंजीकरण करना होगा। ये सुविधा सिर्फ आईसीआईसीआई के ग्राहकों तक सीमित नहीं है, बल्कि किसी अन्य बैंक के ग्राहक भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
मार्च 2014 से लेकर अब तक 16,000 करोड़ काले धन का पता चला है। ये वो राशि है जिनकी घोषणा नहीं हुई थी। साथ ही सरकार की कड़ी कार्रवाई की वजह से 1200 करोड़ की संपत्तियों को जब्त किया गया है। राजस्व सचिव हंसमुख अढ़िया के अनुसार 90 दिन के भीतर बेनामी संपत्ति बताने के लिए जिन उपायों की घोषणा की गई थी, उनके तहत 4160 करोड़ रुपए से ज्यादा की राशि का ऐलान कर दिया गया है। रिजर्व बैंक ने रिजर्व बैंक ने 2005 से पहले के नोटों को बदलने की अवधि छह महीने बढ़ा दी है। अब अगले साल जून तक पुराने नोट बदले जा सकेंगे। हालाँकि 31 दिसंबर के बाद सिर्फ बैंकों की चुनिंदा शाखाओं और रिजर्व बैंक के इशू कार्यालयों पर ही इन्हें बदला जा सकेगा। केंद्रीय बैंक ने इस सिलसिले में कल एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की। इस साल जून में आरबीआई ने इन नोटों को बदलने के लिए 31 दिसंबर 2015 तक का वक्त दिया था। आरबीआई का कहना है कि 2005 से पहले के नोट को प्रचलन से बाहर करने का मकसद जाली नोटों के गोरख धंधे को रोकना है। महात्मा गांधी सीरीज के नोट 2005 से प्रचलन में हैं और इनमें ज्यादा सुरक्षा मानक मौजूद हैं। आरबीआई के मुताबिक ज्यादातर बैंकों से पुराने नोटों को हटा दिया गया है। बैंकों के लिए कर्ज वसूली बड़ी चुनौती बनती जा रही है। आरबीआई के मुताबिक सकल गैर निष्पादित परिसंपत्ति यानी एनपीए सितंबर तिमाही में बढ़कर पांच दशमलव एक प्रतिशत हो गई है। इस साल मार्च में ये चार दशमलव छह फीसदी था। केंद्रीय बैंक से जारी वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट के मुताबिक सितंबर में बैंकों का नेट एनपीए बढ़कर कुल नेट कर्ज का दो दशमलव आठ प्रतिशत हो गया है, जो कि मार्च में दो दशमलव पांच प्रतिशत था। वहीं इसी अवधि में दबाव वाला कर्ज ग्यारह दशमलव एक प्रतिशत से बढ़कर ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत हो गया। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों का दबाव वाला कर्ज चौदह दशमलव एक प्रतिशत रहा, जबकि निजी क्षेत्र के बैंकों के मामले में ये चार दशमलव छह प्रतिशत रहा। वहीं विदेशी बैंकों के मामले में तीन दशमलव चार फीसदी रहा है। वित्त राज्य मंत्री जयंत सिन्हा ने जानकारी दी थी कि देश में बैंकों की एनपीए तीन लाख सैंतालीस हजार करोड़ की है, जिसमें छियासी फीसदी से ज्यादा सार्वजनिक बैंकों का हिस्सा है। भारत के पहले स्वदेशी रूप से डिजाइन और निर्मित युद्धपोत आईएनएस गोदावरी को कल से मुंबई में डिकमीशन कर दिया गया है। इस मौके पर नौसेना प्रमुख एडमिरल आर के धवन भी मौजूद थे। बत्तीस साल पहले इसे भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था। पिछले तीन दशकों में युद्धपोत कैक्टस समेत कई महत्वपूर्ण अभियानों में शामिल रहा। ये युद्धपोत जमीन से जमीन और जमीन से हवा में मार करने वाली मिसाइलों से भी लैस था।
बात मौसम की करते हैं। पहाड़ी इलाकों में हो रही बर्फबारी से पूरा उत्तर भारत ठंड की चपेट में है। मैदानी इलाकों में शीतलहर और कोहरे के चलते कई राज्यों में बच्चों के स्कूलों को फिलहाल बंद कर दिया गया है। वहीं ट्रेनों और उड़ानों की आवाजाही पर असर पड़ रहा है।
पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी और सर्द हवाओं के चलते उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। जम्मू कश्मीर के कई इलाकों में तापमान शून्य से कई डिग्री नीचे चला गया है। पूरी कश्मीर घाटी बर्फ की सफेद चादर से ढकी है। हिमाचल प्रदेश के शिमला, कुल्लू, चंबा, किन्नौर, सिरमौर में तापमान शून्य डिग्री सेल्सियस से नीचे दर्ज किया गया।
सर्दी है ये लगातार आगे रहेगी आने वाले दिनों में भी, लेकिन एक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस भी कल अप्रोच करेगी, जिससे हिमाचल प्रदेश के जो मिड हिल्स और हाई हिल्स वाला एरिया है इसमें हल्की बारिश या स्नोफॉल होने की भी संभावना है।
बर्फबारी ने जहां स्थानीय लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं, तो वहीं बड़ी संख्या में सैलानी बर्फबारी का लुत्फ भी उठा रहे हैं।
आई हूँ शिमला एंड आज ये स्नोफॉल हो गया है and it's amazing. Basically husband ने देखनी थी ये, इन्होंने स्विट्जरलैंड हर जगह देखी है स्नोफॉल, उनको था इंडिया में कहीं देखनी है अच्छी तरीके से, तो यहाँ स्नोफॉल हो रहा है, इतना अमेजिंग मौसम हो गया, ठंडा ठंडा चिल्ड अप। आई मीन हमें बहुत मजा आ रहा है शिमला में।
पर्वतीय राज्यों के साथ ही हरियाणा, पंजाब और राजस्थान में भी ठंड से लोग बेहाल हैं। राजस्थान के चुरू में तीन दशमलव दो डिग्री तापमान दर्ज किया गया। उत्तर प्रदेश, राजस्थान और पंजाब में स्कूलों को बंद करने का आदेश दिया है। कोहरे के चलते सड़क, रेल और हवाई सेवा पर असर पड़ा है। दिल्ली से चलने वाली और यहां आने वाली ज्यादातर ट्रेनें अपने तय समय से देरी से चल रही हैं। कई ट्रेनों को रद्द भी किया गया है।
गोमती से हमको फिरोजाबाद जाना है तो अभी ढाई घंटा लेट है, आगे कितनी लेट हो सकती है अभी ये नहीं मालूम है। जी, ठंड में परेशानी में है।
फिलहाल लोगों को ठंड से राहत मिलने की उम्मीद नहीं। मौसम विभाग के मुताबिक सुबह और रात के तापमान में और कमी आ सकती है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और अब बात भारत पाकिस्तान से जुड़ी खबर की। 15 जनवरी के आसपास दोनों देशों के विदेशी सचिवों के बीच बातचीत हो सकती है। पाकिस्तान ने बुधवार को सभी प्रमुख मुद्दों पर चर्चा के लिए बातचीत मध्य जनवरी में करने का प्रस्ताव दिया है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के विदेश मामलों के सलाहकार सरताज अजीज ने इस्लामाबाद में यह जानकारी दी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान प्रस्तावित बातचीत की तिथियों के बारे में भारत के जवाब का इंतजार कर रहा है। इस महीने विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के पाकिस्तान दौरे पर दोनों देशों के बीच समग्र बातचीत की प्रक्रिया फिर से शुरू करने पर सहमति बनी थी।
गौतम बम्बावाले पाकिस्तान में भारत के नए उच्चायुक्त होंगे। वरिष्ठ राजनयिक बम्बावाले फ़िलहाल भूटान में भारत के राजदूत हैं। उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईएफएस अधिकारी गौतम टीसीए राघवन की जगह लेंगे। राघवन इस महीने के आखिर में रिटायर हो रहे हैं। बम्बावाले जर्मनी, अमेरिका और चीन में भारतीय मिशन से जुड़े रहे हैं। 2007 में वो चीन में भारत के महावाणिज्य दूत बने थे। 2014 में भूटान में भारत के राजदूत का पद संभालने से पहले वो दिसंबर 2009 से लेकर जुलाई 2014 तक मंत्रालय में संयुक्त सचिव थे। इस दौरान वो चीन, जापान और दक्षिण कोरिया के साथ भारत के संबंधों को देखते थे। भारत ने अमेरिका के विश्वविद्यालयों में पढ़ाई के लिए जाने वाले छात्रों के लिए एडवाइजरी जारी की है। विदेश मंत्रालय ने सिलिकॉन वैली और नॉर्थ वेस्टर्न विश्वविद्यालय में प्रवेश के लिए जाने वाले छात्रों को अमेरिका जाने की योजना को फ़िलहाल टालने की सलाह दी है। इन विश्वविद्यालयों में प्रवेश के लिए जाने वाले छात्रों को अमेरिकी आव्रजन अधिकारी रोक रहे हैं। भारतीय छात्रों के पास वैध वीज़ा होने के बावजूद इस तरह की कई घटनाएँ हो चुकी हैं। भारत ने इस मामले को अमेरिका सरकार के सामने मजबूती से उठाया है। फ़िलहाल इस मामले में अमेरिका से कोई जवाब नहीं मिला है। पाकिस्तान ने ढाका स्थित अपने उच्चायोग से एक राजनयिक को वापस बुला लिया है। इस पर बांग्लादेश में आतंकियों के साथ संबंध होने का आरोप है। पाकिस्तानी उच्चायोग में राजनीतिक सचिव के पद पर तैनात फरीना अरशद कल दोपहर के बाद ढाका से स्वदेश के लिए रवाना हो गई। बांग्लादेश ने दो दिन पहले पाकिस्तान से फरीना अरशद को वापस बुलाने के लिए कहा था। करीब एक साल पहले बांग्लादेश ने ऐसे ही आरोपों को लेकर एक पाकिस्तानी नागरिक को देश से निकाल दिया था। बांग्लादेश खुफिया पुलिस का दावा है कि राजनयिक का आतंकवाद से संबंध होने के पर्याप्त सबूत मिले हैं। उनका कहना है कि प्रतिबंधित जमातुल मुजाहिदीन बांग्लादेश के गिरफ़्तार सदस्यों से पूछताछ में इसका खुलासा हुआ है। पैगंबर मोहम्मद साहब की यौम पैदाइश यानी ईद मिलादुन नबी आज भारत समेत दुनिया भर में मनाया जा रहा है। इस मौके पर राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी और उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी ने देशवासियों को शुभकामनाएँ दी हैं। राष्ट्रपति ने अपने संदेश में कहा कि पैगंबर मोहम्मद साहब के उपदेश हमें मानवता के कल्याण के लिए काम करने और भाईचारे की प्रेरणा देते हैं। उपराष्ट्रपति ने संदेश में कहा है कि पैगंबर मोहम्मद साहब का जीवन और उनके उपदेशों से दया, सहनशीलता और आपस में सद्भाव बनाए रखने की शिक्षा मिलती है। कल क्रिसमस है। देश और दुनिया के बाजारों में रौनक लगी हुई है। लो, लोग सांता क्लॉज की dress, mask, stars, Christmas tree और केक समेत दूसरी चीज़ों की खरीदारी में जुटे हुए हैं। क्रिसमस के मौके पर गिरजाघरों में विशेष सजावट की गई है। आज आधी रात को 12 बजे चर्च में प्रार्थनाएँ होंगी, कैरल्स गाए जाएँगे।
और इसी के साथ फ़िलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आखिर में एक नज़र हेडलाइंस पर। संसद की कार्रवाई अनिश्चित काल के लिए स्थगित। लोकसभा में तेरह और राज्यसभा में नौ विधेयक पारित। सभापति मोहम्मद हामिद अंसारी ने सदन में अनुशासन पर दिया ज़ोर। कीर्ति आज़ाद का निलंबन पर प्रधानमंत्री से दखल की अपील। कहा, मार्गदर्शक मंडल के पास जाएँगे। कांग्रेस का बीजेपी पर भ्रष्टाचारियों को बचाने का आरोप। रेलवे के तत्काल टिकट के शुल्कों में इजाफा, नई दरें कल से लागू। आईसीआईसीआई बैंक बेचेगा रेल टिकट। पाकिस्तान में भारत के नए उच्चायुक्त होंगे गौतम बम्बावाले, राघवन की लेंगे जगह। पाकिस्तान का मध्य जनवरी में विदेश सचिव वार्ता का प्रस्ताव। मॉस्को में प्रधानमंत्री मोदी का भव्य स्वागत, पुतिन से निजी मुलाकात में साझा हितों पर हुई चर्चा। भारत रूस सोलहवीं सालाना शिखर वार्ता आज।